दोस्तों, हम जब भी Akbar के बारे में पढ़ते हैं तो उनके नवरत्नों के बारे में ज़रूर बात होती है। अपने अनएजुकेटेड होने के बावजूद मुगल रूलर Akbar ने आर्टिस्ट और इंटेलेक्चुअल्स को अप्रिशिएट किया। पर क्या आपको पता है कि Akbar के अलावा दो और सम्राट थे जिनके दरबार में नवरत्न शामिल थे? आइए जानते हैं इस वीडियो में कि क्या होते हैं नवरत्न, कौन कौन शामिल था Akbar के नवरत्नों में, साथ ही Akbar के अलावा और किन दो सम्राट के दरबार में थे नवरत्न। दोस्तों, नवरत्न दरबार के नौ ऐसे लोगों का ग्रुप था जिनका स्थान अन्य दरबारियों से ऊपर होता था। ये नवरत्न अलग अलग फील्ड के उस्ताद होते थे। जैसे Akbar के नवरत्नों को देखें तो कोई Akbar का चीफ एडवाइज़र था, कोई रिलीजियस एडवाइज़र था, कोई Akbar की आर्मी का कमांडर था, कोई फाइनेंस एडवाइज़र था, तो कोई म्यूजिशियन था। सेम ऐसे ही shivaji महाराज ने अष्टप्रधान को स्टार्ट किया, जो कि एट मिनिस्टर्स का ग्रुप था और इसमें अलग अलग उपाधि शामिल थी। इनमें से एक उपाधि का नाम आपने भी सुना होगा जो कि काफ़ी फेमस है, पेशवा। पेशवा एक उपाधि है जो आज के प्राइम मिनिस्टर के सिमिलर है। अगर आपको और अच्छे से जानना है कि नवरत्न क्या थे तो आप इनको आज की कैबिनेट से भी जोड़ सकते हैं, क्योंकि ये दोनों काफ़ी सिमिलर हैं। Akbar के शासनकाल में art, literature, culture, society, agriculture, trade और बिजनेस जैसी कई फील्ड्स में काफ़ी डेवलपमेंट हुई, जिसका क्रेडिट सिर्फ Akbar को ही नहीं जाता बल्कि इन नवरत्नों को भी जाता है। Akbar के नवरत्नों में सबसे फेमस रत्न थे राजा Birbal, जिनका असली नाम था महेश दास। ये Akbar के चीफ एडवाइज़र थे। यहाँ पर मैंने Birbal के नाम के आगे राजा इसलिए कहा क्योंकि Akbar के नवरत्नों में जितने भी हिंदू थे उनके नाम के आगे राजा जोड़ा जाता था। खैर, Birbal को ज़्यादातर फोक टेल्स में याद किया जाता है, जहां उनकी इंटेलिजेंट होने की कहानियाँ मिलती है। Birbal अपने शार्प माइंड से कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस देते थे। यही कारण है कि Akbar अपने फेयरनेस जस्टिस के लिए जाने जाते हैं। Birbal ने मुगल काल के दौरान कल्चर और लिटरेचर को डेवलप करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। साथ ही Birbal एक स्किल्ड मिलिट्री स्ट्रेटेजिस्ट भी थे, जिन्होंने बैटल फील्ड में Akbar की सेना की काफ़ी हेल्प की। अगले हैं राजा Tansen, जो कि Akbar के दरबार के चीफ म्यूजिशियन थे। इनका रियल नेम था रामतनु पांडे। Tansen को संगीत सम्राट भी कहा जाता है। साथ ही Akbar ने इन्हें मियाँ का टाइटल दिया। Tansen कई इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के मास्टर थे, जिनमें ध्रुपद और ख्याल शामिल है। Tansen के म्यूजिक को हर रिलीजन के लोगों ने अप्रिशिएट किया। उन्होंने अपने म्यूजिक का यूज़ हिंदू मुस्लिम्स के बीच कल्चरल यूनिफिकेशन यानी सांस्कृतिक एकता को बढ़ाने के लिए किया। Raja Mansingh आमेर के राजा और Akbar की सेना के सेनापति थे, जिन्हें Akbar ने मिर्ज़ा राजा का टाइटल दिया। और जहांगीर के शासनकाल के दौरान Raja Mansingh को अमीर उल उमरा यानी कमांडर ऑफ कमांडर्स का टाइटल मिला। Raja Mansingh ने अपने मिलिट्री कैंपेन से Mughal Empire की टेरिटोरियल बाउंड्रीज को फैलाने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। यहाँ तक कि बैटल ऑफ हल्दी घाटी में Akbar ने maharana pratap के खिलाफ लड़ने मानसिंह को ही भेजा था।
राजा Todarmal Akbar के दरबार के फाइनेंस मिनिस्टर थे। Todarmal ने रेवेन्यू कलेक्शन का एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, जब्त सिस्टम, जिसने Akbar के शासनकाल में लैंड रेवेन्यू कलेक्शन को सिस्टमेटिक तरीके से चलाने में हेल्प की। Akbar के दरबार में काम करने से पहले Todarmal शेर शाह सूरी के अंडर रेवेन्यू ऑफिसर के रूप में काम कर रहे थे। Abul Fazl, जिनका पूरा नाम था शेख अबू अल फजल इब्न मुबारक, जो कि एक हिस्टोरियन, फिलोसोफर और राइटर थे। ये Akbar की बायोग्राफी अकबरनामा के ऑथर थे। अकबरनामा तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसके तीसरे पार्ट का नाम है आईने अकबरी। साथ ही इन्होंने बाइबल को पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया। बाद में Akbar के बेटे जहांगीर ने ही Abul Fazl की हत्या करवाई थी। Faizi Abul Fazl के भाई थे, जो कि एक पोएट के साथ साथ Akbar के बेटे के मैथ्स ट्यूटर भी थे। इन्होंने कई हिंदू टेक्स्ट को पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया, जिससे मुगल्स इसे आसानी से पढ़ सके, क्योंकि पर्शियन मुगल्स की ऑफिशियल लैंग्वेज थी। साथ ही Faizi ने इबादत खाने को सेटअप करने में Akbar की हेल्प की। इबादत खाना वो जगह थी जहां लोग रिलीजन के बारे में बात करते थे और एक दूसरे के रिलीजन को बेहतर तरीके से जान सकते थे। अब्दुल रहीम बैरम खां के बेटे थे, जिन्होंने बाबरनामा को तुर्किश लैंग्वेज से पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया। ये अपने हिंदुस्तानी दोहे और एस्ट्रोलॉजी की बुक्स के लिए जाने जाते थे। Akbar ने गुजरात जीतने के बाद इन्हें खाने खाना यानी खान ऑफ खान्स का टाइटल भी दिया। फ़कीर अजियाउद्दीन Akbar के रिलीजियस मिनिस्टर थे। इनको एक सूफी के रूप में डिस्क्राइब किया जाता है। Mulla do pyaza, जो कि ओरिजिनली ईरान से थे, ये इस्लामिक थियोलॉजी, फिलॉसफी और लॉ एक्सपर्टाइज थे। कई फोक टेल्स में इन्हें Birbal के राइवल के रूप में दिखाया गया है। आइए अब बात करते हैं Akbar के अलावा दो और ऐसे रूलर्स की जिनके दरबार में भी नवरत्न थे। पहले हैं भारत के legendary ruler Vikramaditya. Folk tradition के अनुसार उनके दरबार में भी नौ फेमस स्कॉलर्स थे। इस चीज़ को मेंशन करने वाला सबसे अर्लीस्ट सोर्स है ज्योतिर्विद आभरण, जो कालिदास से रिलेटेड एक ग्रंथ है। इसमें विक्रमादित्य के नाइन स्कॉलर्स की बात की गई है। पर कालिदास के इस ग्रंथ को, जिसमें इन नाइन स्कॉलर्स का जिक्र है, उसे एक्सपर्ट we we Mirasi ने बारहवीं शताब्दी का बताया और कहा कि इसकी रचना कालिदास ने नहीं की, क्योंकि इसमें व्याकरण संबंधी दोष हैं। साथ ही कई एक्सपर्ट्स कहते हैं कि इसका कोई भी एविडेंस नहीं है कि ये सभी नाइन स्कॉलर्स एक ही समय के थे। दूसरे रूलर थे राजा कृष्णचंद्र, जिन्होंने सेवनटीन ट्वेंटी सेवन से सेवनटीन सेवेंटी टू तक बंगाल में रूल करा। कहा जाता है इनके दरबार में भी नौ फेमस स्कॉलर्स थे, जिन्हें नवरत्न्स के रूप में मेंशन किया गया है। ऐसे कई इंडियन रूलर्स थे जिनके दरबार में इम्पोर्टेंट दरबारियों को कुछ इसी तरीके से लेबल किया जाता था। जैसे कृष्णदेव राय के दरबार में वैल्यूएबल मेंबर्स को अष्टदिग्गज कहा जाता था। ऐसे ही सेना एम्पायर के रूलर लक्ष्मण सेना के दरबार में इम्पोर्टेंट मेंबर्स के लिए पंचरत्न शब्द का यूज़ होता था। तो दोस्तों, अगर वीडियो थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो लाइक ज़रूर करना साथ ही ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।